कलकत्ता हाईकोर्ट से ममता बनर्जी को तगड़ा झटका। चुनावों के बीच झटपटा रही हैं दीदी। Shahjahan Shaikh ने ममता के खिलाफ उगले कई राज। संदेश खाली में CBI की एंट्री से मचा बवाल। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं Capital TV की स्पेशल स्टोरी। इस स्टोरी में बात करेंगे संदेश खाली में चले कलकत्ता हाईकोर्ट के तगड़े हंटर की, जिससे ममता बनर्जी छटपटा रही हैं। संदेश खाली को लेकर हाईकोर्ट का एक बड़ा फैसला आया है। इस फैसले से पश्चिम बंगाल में CBI की एंट्री हो गई है। उस CBI की जिसको लेकर ममता सरकार ने विधानसभा में वो नया बिल लेकर आई थी। इस बिल के मुताबिक राज्य में उनके बिना CBI की एंट्री नहीं हो सकती, यानी किसी भी मामले में जांच के लिए CBI को पहले राज्य सरकार की इजाजत लेनी पड़ती है। लेकिन अब हाईकोर्ट ने CBI को यह इजाजत दे दी है कि वो बिना ममता सरकार के राज्य में संदेश खाली मामले की जांच कर सकती है। कलकत्ता हाईकोर्ट ने पश्चिम बंगाल के संदेश खाली मामले की जांच CBI से करवाने के निर्देश दिए हैं। संदेश खाली की महिलाओं ने तृणमूल कांग्रेस यानी टीएमसी के नेताओं पर यौन उत्पीड़न और जबरन जमीन कब्जे का आरोप लगाया है। इस मामले में Shahjahan Shaikh, शिबू हजारा और उत्तम सरदार मुख्य आरोपी हैं। तीनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। संदेश खाली से जुड़ी पांच जनहित याचिकाओं पर chief justice T S Sivagnanam और जस्टिस हिरण्मय भट्टाचार्य की बेंच ने सुनवाई की। बेंच ने कहा कि कोर्ट की निगरानी में CBI जांच होगी। CBI जांच रिपोर्ट हाईकोर्ट को सौंपेगी और 2 मई को मामले में फिर सुनवाई होगी। कोर्ट के आदेश के बाद राज्य की ममता सरकार CBI जांच पर रोक नहीं लगा पाई। दरअसल राज्य से जुड़े किसी भी मामले में केंद्रीय जांच एजेंसी CBI की इंक्वायरी के लिए राज्य सरकार से इजाजत लेनी पड़ती है। कलकत्ता हाईकोर्ट के आदेश के बाद अब इसकी जरूरत नहीं होगी। इससे पहले कलकत्ता हाईकोर्ट ने 4 अप्रैल को कहा था कि संदेश खाली का एक फीसदी सच भी शर्मनाक है। कोर्ट ने कहा था कि पूरा प्रशासन और सत्ता पर काबिज टीएमसी इसके लिए नैतिक तौर पर सौ फीसदी जिम्मेदार है। ये लोगों की सुरक्षा का मामला है। संदेश खाली में Shahjahan Shaikh और उसके दो साथियों शिबू हजारा और उत्तम सरदार पर आरोप है कि वो महिलाओं का लंबे वक्त से गैंगरेप कर रहे थे। इस केस में शिबू हजारा, उत्तम सरदार, शाहजहां समेत 18 लोगों को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। Shahjahan Shaikh टीएमसी का डिस्ट्रिक्ट लेवल का नेता रहा है। राशन घोटाले में ईडी ने 5 जनवरी को उसके घर पर छापेमारी की थी। तब उसके 200 से ज्यादा समर्थकों ने टीम पर अटैक कर दिया था, यानी ईडी पर सीधा हमला किया था। अफसरों को जान बचाकर वहां से भागना पड़ा था। उसके बाद Shahjahan Shaikh फरार हो गया था और 55 दिन के बाद उसे पकड़ा गया था।
हाईकोर्ट ने बंगाल सरकार से कहा था, शाहजहां को गिरफ्तार करो। नॉर्थ 24 परगना जिले के संदेशखाली में क्या हुआ? शाहजहां कैसे मजदूर से बना माफिया? ईडी अफसरों पर शेख समर्थकों ने ही किया था हमला। शाहजहां शेख की गिरफ्तारी को लेकर कलकत्ता हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस टी एस शिवज्ञानम ने आदेश दिया था कि पुलिस हर हाल में 4 मार्च को अगली सुनवाई में शाहजहां शेख को कोर्ट में पेश करे। उसकी गिरफ्तारी पर कोई स्टे नहीं है। कोर्ट ने हैरानी जताई कि संदेशखाली में अत्याचार की घटनाओं की जानकारी 4 साल पहले पुलिस को दी गई थी। यौन उत्पीड़न समेत 42 मामले हैं, लेकिन उसमें चार्जशीट दायर करने में 4 साल लगा दिए। नॉर्थ 24 परगना जिले के संदेशखाली में महिलाओं ने टीएमसी नेता शाहजहां शेख और उसके समर्थकों पर यौन उत्पीड़न और जबरन जमीन हड़पने का आरोप लगाया। लगातार महिलाओं को निशाना बनाया जाता था और उनके साथ दुष्कर्म किया जाता था। इसके बाद संदेशखाली में स्थानीय महिलाओं ने विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की। आरोपी शाहजहां शेख संदेशखाली में कहां से आया, ये भी बड़ा सवाल था, ये कोई नहीं जानता था। आपको बता दें कि साल 2002 और 2001 में वो मत्स्य केंद्र में मजदूर था, सब्जी भी बेची, फिर ईंट भट्टे पर काम करने लगा और यहीं से उसने मजदूरों की यूनियन बनाई। फिर सीपीएम से जुड़ा। सिंगूर और नंदीग्राम आंदोलन में वाम दलों की जमीन खिसकी तो 2012 में वो तृणमूल के तत्कालीन महासचिव मुकुल रॉय और उत्तर 24 परगना जिले के ताकतवर नेता ज्योति प्रिय मलिक के सहारे पार्टी से जुड़ गया। गांव वालों ने बताया कि शाहजहां के पास सैकड़ों मछली पालन केंद्र, ईंट भट्टे, सैकड़ों एकड़ जमीन और वो 2 से 4 हजार करोड़ की संपत्ति का मालिक, मतलब एक पूरा साम्राज्य जो था वो यहाँ पर शाहजहां शेख के कब्जे में था। पश्चिम बंगाल में कोरोना के दौरान कथित तौर पर हुए हजारों करोड़ रुपए के राशन घोटाले में ईडी ने 5 जनवरी 2024 को राज्य में 15 ठिकानों पर छापा मारा था। टीम ने नॉर्थ 24 परगना जिले के संदेशखाली गांव में शाहजहां शेख और शंकर अध्याय के घर पर रेड डाली थी और इस दौरान उन पर टीएमसी समर्थकों ने जानलेवा हमला कर दिया था, जिसमें 3 अधिकारी बुरी तरह से घायल हो गए थे। ईडी पर हुए हमले के बाद ही संदेश खाली सुर्खियों में आ गया था, जिसके बाद एक के बाद एक कई बड़े खुलासे होते चले गए और संदेश खाली का काला सच भी सामने आ गया। अब संदेश खाली का दरिंदा कानून की गिरफ्त में है। वहीं ममता सरकार का असली चेहरा अब सामने आ चुका है और ममता बनर्जी जो है महिला विरोधी करार दे दी गई हैं। जिनकी बीवी सुंदर उनको ही मिलता है ममता सरकार से पैसा। टीएमसी कैंडिडेट को जनता ने जमकर सुनाया। बीजेपी बोली बंगाल का हर गांव बन रहा है संदेश खाली। लोकसभा चुनाव में संदेश खाली बंगाल में एक बड़ा मुद्दा बन चुका है। एक बार फिर से लोगों में तृणमूल कांग्रेस और बंगाल सरकार को लेकर गुस्सा देखा गया। इस बार बीरभूम के रोताड़ा गांव में तृणमूल कांग्रेस की सांसद और टीएमसी की प्रत्याशी शताब्दी रॉय से जनता ने अपनी शिकायत की। उन्होंने बताया कि बंगाल सरकार अपनी योजनाओं का फायदा उन लोगों को देती है जिनकी बीवियां सुंदर होती हैं। मामला 6 अप्रैल 2024 का है। शताब्दी रॉय गांव में अपने चुनावी प्रचार के लिए गई थी।
तभी लोगों ने उन्हें घेर लिया और वहां खड़े हो गए। इस दौरान एक शख्स ने उनसे कहा कि जिनकी बीवियां सुंदर होती हैं सिर्फ उन्हें ही सरकारी योजनाओं के तहत पैसा मिलता है, जिनकी बीवियां सुंदर नहीं होती उन्हें कोई फायदा नहीं मिलता। मुझे ये बात साफ कही गई और शिकायत का वीडियो मीडिया में आने के बाद बीजेपी ने इसे मुद्दा बना दिया है। बीजेपी प्रवक्ता ध्रुव साहा ने ममता बनर्जी पर गुस्सा जाहिर करते हुए कहा, टीएमसी सिर्फ लोगों का दिमाग असलियत से भटकाना चाहती है। ये सच है कि बंगाल का हर गांव अब संदेश खाली बन रहा है। आपको बता दें कि टीएमसी ने इस मुद्दे को हल्के में लेने की कोशिश की है। उन्होंने सवाल उठाया कि क्या वो लोग ये कह रहे हैं कि घर में सुंदर पत्नी नहीं हो सकती? वो क्या कहना चाहते हैं कि बदसूरत पत्नी वालों को सरकार कोई फायदा नहीं देगी? रिपोर्ट्स के मुताबिक उन्होंने कहा कि चाहे सुंदर हो या बदसूरत, सरकार की स्कीम के तहत पैसे का फायदा सबको मिलेगा, लेकिन हमें देखना पड़ता है कि कहीं पैसों का गलत इस्तेमाल तो नहीं हो रहा है। हम सौ फीसदी नहीं कह सकते कि हर जगह अच्छा काम ही हो रहा है। गौरतलब है कि ये केस संदेश खाली का मामला उजागर होने के बाद सामने आया। शुरू में जैसे ही संदेश खाली का मुद्दा दबाने की कोशिश हुई, वैसे ही यहाँ पर इस मामले को भी दबाने की कोशिश की जा रही है और जिस शख्स ने ये बात की है उसे चुप कराया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर जो शख्स बताया जा रहा है वो सैफुल शेख समेत दूसरे लोगों की शिकायतों का वीडियो भी वायरल हो रहा है। दावे में कितनी सच्चाई है ये तो हम नहीं पता कर सकते, मगर पिछले दिनों जिस तरह से बंगाल में घटनाएं सामने आई हैं वो ये सोचने पर मजबूर करती हैं कि वहां आखिर लोकल जनता के साथ हो क्या रहा है। संदेश खाली मामले में भी स्थानीय लोगों ने आरोप लगाए थे कि सुंदर महिलाओं को बुलाकर टीएमसी के गुंडे उन्हें अपने साथ ले जाते हैं और उनके साथ गलत काम करते हैं। वहीं चुनाव प्रचार के लिए पीएम मोदी जब जलपाईगुड़ी पहुंचे थे तो उस वक्त मंच से ही पीएम मोदी ने साफ कर दिया था कि संदेश खाली के गुनहगारों को बख्शा नहीं जाएगा। उन्होंने कहा,
जो यहां माताओं बहनों पर होने वाले अत्याचार को रोक सकती है। पूरे बंगाल ने, पूरे देश ने देखा है कि कैसे टीएमसी सरकार ने संदेशखाली के गुनहगारों को बचाने के लिए पूरी ताकत लगा दी। संदेशखाली की महिलाओं के साथ जो हुआ वो टीएमसी के अत्याचार की पराकाष्ठा थी। अब बीजेपी ने संकल्प लिया है कि वो संदेशखाली के दोषियों को सजा दिलवा कर ही रहेगा।
तो पीएम मोदी की ये ललकार ममता सरकार पर भारी पड़ने वाली है। इस वक्त बंगाल में टीएमसी बैकफुट पर है। 10 अप्रैल को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पश्चिम बंगाल में एक रैली को संबोधित करते हुए टीएमसी को निशाने पर लिया। अमित शाह ने कहा कि ममता दीदी, आप एक महिला मुख्यमंत्री हैं, आप संदेश खाली जैसी शर्मनाक घटना पर भी राजनीति कर रही हैं। सालों से आपकी नाक के नीचे महिलाओं पर अत्याचार होता रहा और तृणमूल कांग्रेस के गुंडे अत्याचार करते रहे। जब ईडी आरोपियों को गिरफ्तार करने गई, ईडी पर पथराव हुआ। बंगाल की महिलाएं देख रही हैं कि आप संदेश खाली घटना के आरोपियों के साथ हैं।
मोदी और शाह के इस आक्रामक चुनाव प्रचार से पश्चिम बंगाल में बीजेपी की स्थिति काफी मजबूत नजर आ रही है, जबकि ममता सरकार जो महिलाओं में ज्यादा लोकप्रिय थी, अब वो महिलाओं के निशाने पर है और इसके लिए संदेश खाली की घटना को जिम्मेदार बताया जा रहा है। तो स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। नमस्कार।